Hello guys, welcome back to my channel learn easy English language. मैं आपका फ्रेंड Abuzer. आज एक और स्टोरी हम देखेंगे। इससे पहले हमने एक स्टोरी देखी थी, उसके थ्रू हमने इंग्लिश सीखने की कोशिश की थी। आज की जो स्टोरी है the hunter and the pigeons. Hunter यानी शिकारी, पिजन कहते हैं कबूतर को। उसके बारे में आज हम देखेंगे और उसके पीछे जो मोरल्स है यानी जो नसीहत दी गई है उसको आज हम समझने की कोशिश करेंगे। पहले इसका ट्रांसलेशन देख लेते हैं। वन डे, एक दिन, अ Hunter एक शिकारी, सेट्स बिछाया, अ नेट एक जाल को, टू कैच पकड़ने के लिए, बर्ड्स परिंदों को, एंड प्लेस्ड और उसे रखा। उसमें क्या चीज़ उसने रखा? ग्रेन्स अनाज को, यानी वहाँ उसने गेहूँ रखा, एंड the rice चावल को, ओवर the net जाल के ऊपर। ठीक है, एक दिन एक शिकारी था, उसने एक जाल बिछाया, उसके ऊपर गेहूँ चावल वगैरह रखा बर्ड्स यानी परिंदों को पकड़ने के लिए। बर्ड्स क्या थी? पिजन्स थी, ठीक है, कबूतर थी। आफ्टर सम टाइम कुछ वक्त के बाद, a flock of pigeons, flock यानी झुंड, ऑफ पिजन्स कबूतरों के एक झुंड आया, कम्स बाय वहाँ से गुजरता है, एंड स्टार्ट ईटिंग ग्रेन्स और उसे खाना शुरू कर देता है। उस ग्रेन्स यानी उस अनाज को खाना कबूतरों ने शुरू कर दिया, एंड गेट कॉट और सब पकड़े गए, इन the net जाल में। जब उन्होंने खाना शुरू किया तो जाल उनके ऊपर गिर गया, सब उसमें फंस गए। आफ्टर सम टाइम कुछ वक्त के बाद, they started उन्होंने शुरू कर दिया, लूजिंग होप उम्मीद को उसने उन्होंने खोना शुरू कर दिया कि अब कोई उम्मीद नहीं है बचने की यहाँ। Then उसके बाद their leader उनका जो लीडर था, मेन जो था उसमें, आस्क देम उनसे कहता है, टू फ्लाई टुगेदर अप एक साथ सब लोग क्या करें, उड़े ऊपर की तरफ। टुगेदर माने एक साथ, अप माने ऊपर की तरफ, सब लोग एक साथ उड़े। जो उनका लीडर मेन था सरदार, उसने ऐसा कहा, इन the sky आसमान में। They did उन्होंने ऐसा ही किया, एज दे वर टोल्ड जैसे उन्हें बताया गया था, उन्होंने एक साथ उड़ी, ठीक है। एंड कैरीड ले गए, the net जाल को, अवे दूर, यानी सब एक साथ जब उन्होंने उड़ा तो जो जाल था उसके साथ उन्होंने ऊपर की तरफ उड़ान भरी। The Hunter जो शिकारी था, रन्स आफ्टर देम उनके पीछे दौड़ता है, बट they flew away लेकिन वो बहुत ज़्यादा दूर उड़ गए। फ्लाई का सेकंड फॉर्म है फ्लीव, अवे यानी दूर, बहुत ज़्यादा दूर उड़ के गए, उनको ना वो पा सका। To their friends mouse hole, to their friends यानी अपने दोस्त के यहाँ, उनका दोस्त कौन था? माउस यानी चूहा था, उसके होल के पास वो ले गए जाल को उड़ते उड़ते। Then उसके बाद माउस कट्स, माउस जो था चूहा उसको काटता है, the net जाल को, एंड फ्रीड the pigeons और आज़ाद कराता है कबूतरों को वहाँ से, ठीक है। उनका जो दोस्त था उसने अपने दांत से कतर कर उसको जाल को काट दिया, फिर उन्होंने वहाँ से आज़ादी पा ली।
इसके पीछे जो मोरल है उसको देखते हैं। इस लेसन में जो हमें नसीहत दी गई है वो क्या है? यूनिटी इज़ स्ट्रेंथ। यूनिटी यानी एकता, इज़ के माने है स्ट्रेंथ यानी बल, ताकत है, यानी एकता में ही ताकत है। अगर हम एकजुट रहेंगे तो हमारे अंदर ताकत रहेगी, ठीक है। जिस तरह पिजन्स एक साथ सब उड़ी तब जाल को लेकर ऊपर की तरफ उड़ गई हैं, ठीक है। और एक बात यह भी है कि उनकी जो एकता इसमें भी है कि उन्होंने दोस्ती की थी किससे? माउस यानी चूहे से, तो उसने उसको आसानी से कतर के काट दिया था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको इस तरह के और भी वीडियोस चाहिए तो आप कमेंट ज़रूर कर सकते हैं। Thank you so much for watching my video.